mybigguide चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल बटन को दबाइए और इसके बराबर में दिया गया जो घंटी जैसा आइकन है इस पर ज़रूर क्लिक कीजिए। यहाँ पर send me all notification for this channel पर टिक लगाइए और सेव कर दीजिए। नमस्कार दोस्तों, माय बिग गाइड स्मार्ट क्लास में आपका फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि दुनिया के किसी भी शहर, किसी भी जगह को आप 360 व्यू में कैसे देख सकते हैं। यहाँ तक कि आप अपना घर भी Google Earth पर 360 व्यू में देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको टाइप करना होगा Google Earth और एंटर करना होगा। ये जो पहला रिजल्ट आपके सामने आएगा, आप इस पर क्लिक कीजिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो Google Earth का जो वेब वर्जन है उसका आपको फ्रंट पेज दिखाई देगा, जो कि बहुत देखने में शानदार है। यहाँ पर आप इसको लॉन्च Google Earth के बटन पर क्लिक कीजिए और आपके सामने Google Earth का जो पेज है वो आ जाएगा। इसको कुछ समय लग सकता है आपके कंप्यूटर में लोड होने में। ये आपके इंटरनेट की स्पीड पर डिपेंड करता है कि आपके यहाँ इंटरनेट की स्पीड कितनी तेज़ है। ये देखिए, यहाँ पर Google Earth आ चुका है। यहाँ पर एक थ्री डी ग्लोब हमारे सामने आ रहा है और कुछ ऑप्शंस भी आ रहे हैं। ये देखिए, इस थ्री डी ग्लोब को आपने माउस से पकड़कर बड़े आराम से घुमा सकते हैं। ये बिल्कुल आपको अंतरिक्ष जैसी कल्पना महसूस कराएगा। यहाँ पर नीचे तीन चार ऑप्शन और दिए गए हैं। ये जूम इन का ऑप्शन है, ये जूम आउट का है। यहाँ पर एक ग्लोब और दिया गया है। अब यहाँ पर कोई जगह सर्च करानी है तो हम सबसे पहले यहाँ पर आपको करा के दिखाते हैं एफिल टावर। ये इसका सर्च बटन है, तो हम यहाँ पर सर्च करते हैं एफिल टावर। आप यहाँ पर हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम हिंदी में टाइप करते हैं। यहाँ पर आ गया एफिल टावर पेरिस फ्रांस। आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही ये स्थान Google Earth के व्यू पर आपको दिखाई देने लग जाएगा। ये देखिए, यहाँ पर एफिल टावर आ चुका है और ये एक बहुत ही शानदार व्यू आप एफिल टावर का देख रहे हैं। यहाँ पर आपको एक कार्ड दिखाई देगा जिसमें एफिल टावर के बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी मिलेगी। यहाँ पर एक बटन मिलेगा और साथ में मिलेगा पीपल ऑल्सो एक्सप्लोर। तो यहाँ पर आपको पेरिस की और भी कई सारी जगह दिख जाएंगी। तो आप जिस भी जगह पर जाना चाहते हैं, आप यहाँ पेपर एरोप्लेन का एक निशान आपको यहाँ पर दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप वहाँ जा सकते हैं। फ़िलहाल बात करते हैं एफिल टावर की, इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको एफिल टावर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको थ्री डी बटन भी दिखाई दे रहा है। ये जो बटन है, आप इसे थ्री डी और टू डी में आ, किसी भी व्यू को कन्वर्ट कर सकते हैं, बशर्ते Google Earth पे वो जगह थ्री डी में भी हो। तो इस बटन पर क्लिक करते ही जो एफिल टावर है और साथ में ये पूरा जो शहर है वो थ्री डी व्यू में आ जाएगा। अब यहाँ पर बराबर में एक हमें एक आइकन और दिखाई दे रहा है, जो कि एक आदमी जैसा आइकन है।
तो इसको, इसका यूज़ ये है कि आप इससे मैप को स्ट्रीट व्यू में भी देख सकते हैं। जैसे हम बात कर रहे थे, वैसे तो थ्री में ये भी है। तो इसके बाद हम बात करते हैं स्ट्रीट व्यू की। तो स्ट्रीट व्यू के लिए आप इनको उठाकर आप कहीं भी मैप पर रख दीजिए, वो एरिया आपको अगर स्ट्रीट व्यू में होगा तो वो दिखाई दे जाएगा। अभी हम देखते हैं क्या वो एरिया हमें स्ट्रीट व्यू में दिखाई देता है। ये देखिए, ये एरिया अभी हम आ गए एक मोटर बोट के अंदर। आप देखेंगे ये एक मोटर बोट एक पुल के नीचे से गुजर रहा है। यहाँ पर कुछ एरो आपको दिखाई दे रहे हैं, आप इससे इसको आगे बढ़ा सकते हैं या अपने कीबोर्ड के एरो बटन से भी इस बोट को आगे बढ़ा सकते हैं। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त और शानदार 360 व्यू है। अब दोबारा से आप इसी आइकन पर क्लिक करेंगे, यानी जो है स्ट्रीट व्यू से एक्सिट करेंगे और दोबारा आप एफिल टावर के व्यू पर पहुंच जाएंगे। आप देखिए ये कितना ज़बरदस्त थ्री डी व्यू हमें दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप दोबारा इस आइकन को क्लिक करके यहाँ पर रखेंगे और आप इस एफिल टावर के सामने वाले गार्डन से इस जगह का स्ट्रीट मैप देख पाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर इस गार्डन से आप इस जगह का स्ट्रीट मैप देख पा रहे हैं। एक बहुत ही सुंदर जगह है। ये देखिए, अभी हम एफिल टावर के बिल्कुल नीचे हैं। अगले वीडियो में हम ये जानेंगे कि आप इस तरीके का स्ट्रीट व्यू जो 360 फ़ोटो है वो आप अपने फ़ोन से कैसे बना पाते हैं। अभी यहाँ पर और भी ऑप्शन दिए गए हैं, हम सर्च करा के देखते हैं अपने ही भारत का शहर आगरा। तो यहाँ पर आप हिंदी में या इंग्लिश में आगरा या ताजमहल टाइप करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ताजमहल के नाम से कई सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप डालेंगे आगरा, तो यहाँ पर आ जाएगा ताजमहल आगरा। और जैसे ही आप ताजमहल आगरा डालकर उसको एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपको ये कार्ड मिल जाएंगे ताजमहल आगरा के नाम से। और यहाँ पर ताजमहल के बारे में कई सारी चीज़ें लिखी होंगी कि ये यमुना रिवर के पास में है, यमुना नदी के पास में है, एक हिस्टोरिकल बिल्डिंग है। तो ये आप देख रहे हैं, ये अभी फ़िलहाल थ्री डी व्यू में हमें नहीं दिखाई दे रहा है, तो हो सकता है कि ये इस पर थ्री डी व्यू में ना पड़ा हो। इस तरीके से आप अभी अगर आप कोई पहाड़ देखना चाहें, चलिए हम यहाँ पर केदारनाथ भी देख लेते हैं। यहाँ पर हम हिंदी में टाइप करते हैं केदारनाथ मंदिर। आप देखेंगे जैसे ही हम यहाँ पे केदारनाथ टाइप करेंगे तो हम केदारनाथ की पहाड़ियों में बने हुए इस मंदिर पर पहुँच जाएंगे। ये देखिए, और यहाँ से दिखने वाली आपको वो सारी पहाड़ियाँ बिल्कुल थ्री डी व्यू में दिखाई देंगी। ये वही जगह है केदारनाथ की जहाँ पे वो मंदिर बना हुआ है। ये एक बहुत सुंदर सी घाटी है।
और यहाँ पे जो मंदिर है वो यहाँ पर बना हुआ है, आप देख सकते हैं। ये केदारनाथ टेंपल है और यहाँ इसके सामने ये सारी चीज़ें दी गई हैं। इसी तरीके से आप अपना घर भी इसमें देख सकते हैं या दुनिया की कोई भी जगह। और उसके बारे में अगर आपको जानकारी लेनी हो तो बस यहाँ पर आपको कार्ड दिए गए हैं, आप कार्ड से वहाँ पर कोई भी जानकारी ले सकते हैं। तो आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे ही वीडियो रोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।